दोस्तों pan Indian superstar prabhas की फिल्म kalki box office पर अभी तक एक महीने का समय कंप्लीट कर चुकी है। आज इस मूवी को box office पर इकतीसवां दिन शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आज के इस video में बात करने वाले हैं kalki movie के अभी तक के टोटल box office collection के बारे में। वही दोस्तों जानेंगे ये मूवी आज इकतीसवें दिन कितनी कमाई कर रही है, क्योंकि दोस्तों आज शनिवार का दिन है, मूवी काफ़ी अच्छी ग्रोथ पा रही है। तो जानेंगे दोस्तों इस मूवी के अभी तक के total life time box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं इस video को। आप लोगों से रिक्वेस्ट है video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वहीं दोस्तों prabhas को इंडिया का बेहतरीन सुपरस्टार मानते हो तो video को दिल से लाइक जरूर कर लें। दोस्तों बात की जाए इस मूवी के बारे में तो इस मूवी को जहां नाग अश्विन के डायरेक्शन बनाया गया, वहीं दोस्तों इस मूवी का बजट था छह सौ करोड़ रुपए का। इस मूवी में prabhas के साथ कमल हसन, अमिताभ बच्चन, deepikapadukone अहम किरदार में नजर आए थे। वहीं दोस्तों बात की जाए इस मूवी के box office collection के बारे में तो दोस्तों kalki movie ने जहां पहले दिन इंडियन box office पर अट्ठानवे करोड़ रुपए की कमाई की, तो इस मूवी के पहले दिन का world wide box office collection एक सौ इक्यानवे करोड़ पचास लाख रुपए का रहा था। वहीं दोस्तों बात की जाए इस मूवी के पहले हफ्ते के box office collection के बारे में तो फिल्म kalki ने पहले हफ्ते में इंडियन box office पर चार सौ चौदह करोड़ पचासी लाख रुपए की कमाई की। तो इस मूवी ने पहले हफ्ते में वर्ल्ड वाइड box office पर छः सौ चौरासी करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं दोस्तों इस मूवी ने दूसरे हफ्ते में कमाई थी एक सौ अट्ठाईस करोड़ पचास लाख रुपए। तो बात की जाए दोस्तों इस मूवी की अभी तक के कलेक्शन के बारे में तो आज इस मूवी को जहां सिनेमाघरों में इकतीसवां दिन है तो इस मूवी ने कल तीसवें दिन एक करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की। वहीं दोस्तों ये मूवी आज इकतीसवें दिन शनिवार को फिर से काफ़ी अच्छी ग्रोथ पाते हुए दो करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस मूवी के इकतीस दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है छः सौ सत्ताईस करोड़ पंद्रह लाख रुपए का। तो इस मूवी ने अभी तक total world wide box office पर एक हज़ार उन्नीस करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से prabhas की फिल्म kalki box office पर एक सुपर हिट मूवी साबित हो चुकी है। और दोस्तों उम्मीद है ये मूवी जल्दी बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की फिल्म पठान का भी लाइफ टाइम रिकॉर्ड को भी तोड़ देगी। पठान मूवी ने जहां दोस्तों लाइफ टाइम में वर्ल्ड वाइड box office पर एक हज़ार पचपन करोड़ रुपए की कमाई की थी, तो इस मूवी ने अभी तक एक हज़ार उन्नीस करोड़ रुपए की कमाई कर लेगी। लेकिन दोस्तों आपका क्या मानना है, ये मूवी पठान मूवी का रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी या नहीं, बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट video में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप सभी लोगों को दिल से धन्यवाद।